हाई फ्रेंट्स वेलकम बेक टो मैं चैनल और मैं हूँ बाठती तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ अपना बहीती खुबसूरत सा प्लांट जो की है अपराची था और इसके वाइट कलर के फूल है मेरे पास और इसको मैंने नर्सरी से लिया था 60 रुपीज में और जब लिया था शेयर भी किया था तो अभी आप देख सकते हो इसके जो ग्रोथ है एक्चली मैंने इसको शेयर में रखा हुआ है और ग्रोथ भी अच्छी है इसकी फूल भी आ रहे है लेकिन मैं सोच रही हूँ इसको कहीं थोड़ी सी जहां पर इसको अ टाई कर सकूँ ज्यादा हाइट में बस यही वाल है जिस पे नेल्स लगी हुई है और बाकी जगा बस ऐसे प्लेन ही है तो मैंने इसको तीन चार जगा पर शिफ्ट करके देख लिया है बट मुझे सही जगा यही लगी है लेकिन प्रॉब्लम यहां पर यहां रही है कि इस को यहां पर अच्छी दूप नहीं मिलती है लेकिन ग्रोथ अच्छी चल रही है पिर भी तो अभी मैं सोच रही हूँ इसको यहां से बाहर निकालू तो कहीं और लगाओं थोड़ी सी जहां पर इसको सल्लाइट मिले और भी ज्यादा इसकी ग्रोथ अच्छी हो तो मुझे ये बहुत ही पसंद है इसकी जो लेपस होती है और इसका जो भी पूरा स्ट्रक्चर होता है काफी जादा खुबसूरत लगता है और इसमें एक लोशीड भी आता है वो भी है मेरे पास उसको मेरे मतरल ने सीट से ग्रो किया था और इसके भी सीट से मैंने स्टोर करे हुए है तो इसको जब मैं नर्सरी से लाई थी उसी दिन मैंने इस पर नोटिस किया था कि काफी सारी फलियां आई हुई है तो वो एक फली मैंने रख ली थी ये वाली और बाकी मैंने निकाल दी थी और मुझे चाहिए थे सीड्स तो आज बस मैं इसी को ग्रो करूंगी तब जो है इसकी बहुत ज़्यादा फलारिंग जो है हुई थी और तब मुझे इतनी गार्डन में कुछ प्लांट्स की नॉलज नहीं हुआ करती थी लेकिन सीड्स मैंने रखे थे ग्रो किये थे लेकिन हुए नहीं थे बस तब ही से ये मेरे गार्डन में से जो है इन्वीजिवल होगी और अभी मैंने इसको एड़ किया है और ये पहले भी मैंने एक बार लगाई थी लेकिन वो किसी रीजन की वज़े से ग्रो नहीं हुपाई और इस बार मैं लाई हूँ और दो कलर है मेरे पास वाइट और जो ब्लू होता है ये ब्लू शेड है लेकिन ये थोड़ा सा स्लो ग्रोइंग है और मैं सोच रही हूँ इसकी जो टिप है इसको काट दू था कि ये जल्दी से जल्दी बड़े और यहां पे भी मेरे पास नेट लगी हुई है और इसमें से ये उपर को चड़ेगा इस तरह से तो साइप्रिस वाइन तो हर जगे अपना जो है डेरा जमा लेती है बिना कहें तो बुलाए या लगाए तो हर जगा पे मिलेगी आपको मेरे गार्डन में क्योंकि इसके सीड्स बहुत गिरते रहते हैं और मैंने भी ऐसे ग्रो की हुई है बिना सोची समझे हर जगा पे और लगती बहुत खुब सूरत है तो मैंने एक वेस्ट कंटेनर ले लिया है इसमें मैंने कोई प्रान ग्र मैंने 물amba में प्राह्णी नहीं चाहिए हो तो को अभी मैं इसमें इसको ग्रो करूंगी तो सबसे पहले मैं इसके जो सीड्स है वो निसकाल लेती हूं वैसे जो इसके seeds निकलने का natural process है वो यह है कि अपने आप खुलके seeds जो हैं गिरते हैं और तब इसको grow करना चाहिए लेकिन मैं थोड़ा सा इनको try करके ऐसे grow कर रहे हूं फिर आपके जो chances है grow होने के बढ़ जाते हैं ऐसे भी grow हो जाएंगे तो मैं आदे ही seeds लगाऊंगी क्योंकि किसी reason की वज़े से नहीं grow हो पाते हैं तो अगर नहीं भी हुए तो बाद में इनको grow कर सकती हूँ तो अभी मैं 4 seeds के लगाऊंगी तो अभी मैं इसमें डाल दी हूँ पानी और पानी डालने के बाद इसमें जो इसकी जगह है वो हमने चुननी है चाया वाली तो चाया में इसलिए रखते हैं हम ताकि जो पानी है इसमें से जल्दी ना सुखे और जो हमने बीज डाला है वो अच्छे से फूल जाए और फूलने के बाद उसको grow होने में ज्याला दिक्कत ना इस वज़े से हम इसको shade में रखते हैं लेकिन अगर आप उसका temperature या फिर उसकी जो moisture है उसको maintain करके रख सकते हैं तो आप इसको दूप में भी रख सकते हैं तो दूप में रखने से इसको कोई भी problem नहीं होगी लेकिन आपको उसके अंदर का moisture जो है उसको बरकरार रखना होगा ताकि वो अच्छे से जो सीड है व कि लिए बाइ बाइ टेक कियर